तो दोस्तों हाल फिलहाल में Android 13 की बहुत ज़्यादा जो है बातें हो रही है। मतलब हम यहाँ मतलब तड़प रहे हैं कि कब हमें Android 12 मिलेगा, और यहाँ तो लोग मतलब Android 13 तक पहुँच चुके हैं। कुछ जो है डिवाइसेस में प्रीव्यू मिल चुका है Android 13 का, तो मतलब बहुत ही अच्छी सी बात है। और क्या नए नए फीचर्स आए हैं, क्या क्या नए नए फीचर्स मिलने वाले हैं Android 13 में, आज की इस वीडियो में हमने यही बताने की कोशिश की है कि Android 13 में हमारे लिए क्या खास है, क्या-क्या जो है Android 13 में हमें फीचर्स देखने के लिए मिलेंगे। पूरी डिटेल में हमने जानकारी दी है, जितनी जानकारी हम तक पहुंची है उतनी जानकारी हमने आप तक पहुंचाई है। अगर आपको अब तक Android 12 नहीं मिला है तो जल्द ही मिल जाएगा। जो लोग Android 12 यूज़ कर रहे हैं वो लोग तो मज़े करें, और जिन लोगों को Android 12 नहीं मिला है तो वो लोग इंतज़ार करें, Android 12 भी मिल जाएगा और आने वाले समय में Android 13 भी मिल जाएगा। दोस्तों इससे पहले आप लोगों को Android 13 के बारे में बताऊँ, सबसे पहले कि वीडियो को लाइक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लाइक से ही वीडियो रिकमेंड होती है। और एक इंपॉर्टेंट चीज़, Android 13 के बारे में सबको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो भाई हमारी visually impaired कम्युनिटी तक ये सारी जानकारी पहुँचे, इसीलिए Android 13 वाला ये वीडियो सभी के साथ शेयर ज़रूर कर देना। नीचे दोनों भी बटन आप लोगों के लिए अवेलेबल है, लाइक वाला भी है, शेयर वाला भी है। कर क्या रहे हो, इंतज़ार किस बात का है? वीडियो खत्म हो गई से होने से पहले वीडियो को लाइक और शेयर करके जरूर जाना। टेलीग्राम WhatsApp ग्रुप आप लोगों के लिए about page में है, आप लोग वहां पे जाके जुड़ सकते हो। फीमेल्स के लिए भी अलग से ग्रुप बनाया गया है तो वो भी वहां पे जाके जुड़ सकते हैं। मैं हूं आपका दोस्त Jitu Raj. चलिए शुरू करते हैं आज के इस नए एपिसोड को।
चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि unique videos की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लेना।
दोस्तों वीडियो की शुरुआत करें इससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो ज़रूर सभी के साथ शेयर कर दीजिएगा। शेयरिंग परसेंटेज बहुत ज़्यादा नीचे है तो प्लीज़ सभी के साथ वीडियोस ज़रूर शेयर करें। अब यहाँ पर Android 13 की जहाँ तक बात करें तो हम जैसे हमने आपको इंट्रो में कहा कि हम तो वैसे अभी Android 12 का ही इंतज़ार कर रहे हैं। Android 12 वैसे मार्केट में है और बहुत सारी चीज़ें Android 12 के बारे में हम बता भी चुके हैं। अगर आपने वो नहीं देखी तो आप देख सकते हो। Android 13 का ज़माना मतलब आने वाला है, काफ़ी सारे लोग Android 12 का इंतज़ार कर रहे हैं। तो अभी हम फ़िलहाल Android 13 के बारे में बात करेंगे कि Android 13 में आपको क्या सारी चीज़ें जो है नई नई देखने के लिए मिलने वाली है। तो स्टार्ट करेंगे हम नोटिफिकेशन पैनल से। तो नोटिफिकेशन पैनल में आपको एक्स्ट्रा टॉगल बटन यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी। जैसे toggle button in the sense हमारे वाईफाई, ब्लूटूथ, जो मोबाइल डेटा, सब सारे टॉगल बटन होते हैं।
उसमें जो है ना आपको एक्स्ट्रा टॉगल बटन देखने के लिए मिलेंगे, जैसे वन हैंडेड मोड, जैसे कलर करेक्शन, जैसे जो है एक सबसे ख़ास बटन आने वाला है वहाँ पर क्यू आर कोड वाला। वैसे ये हमारे कुछ काम का नहीं होता है, लेकिन कई कई बार ये भी जो है काम आ जाता है। उसके बाद जो हमारे काम आ सकता है वो बटन भी यहाँ पर अवेलेबल है गूगल लेंस का। यहाँ पर आपको डायरेक्ट गूगल लेंस का भी बटन मिल जाएगा टॉगल बटन में। तो ये कुछ एक्स्ट्रा जो है टॉगल बटन्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगे जो है नोटिफिकेशन पैनल में। और ये एक प्रीव्यू जो आया है Android 13 के बारे में, उसके हमने कुछ रिव्यूज़ देखे, कुछ टेक्स्ट आर्टिकल पढ़े, उसके अकॉर्डिंग जो है हम ये वीडियो बना रहे हैं। तो इसमें और भी ज़्यादा एक्स्ट्रा चीज़ें चीज़ें जो है आ सकती है, है ना, जो फीचर्स हमें accessibility सेटिंग में मिलते थे, है ना, ये कलर करेक्शन, फिर जो ये सारे जो ऑप्शंस मिलते थे, ये कुछ ऑप्शन जो हमें accessibility में मिलते थे वो ऑप्शंस हमें जो है यहाँ पर टॉगल बटन में दिखाई देंगे। और भी इसमें जो है ऑप्शंस बढ़ने वाले हैं, है ना। तो ये सारे टॉगल बटन्स आपको देखने के लिए मिलेंगे। उसके बाद जब आप कोई मीडिया प्ले कर रहे हो, यानी कि वीडियो हो या फिर ऑडियो हो या फिर जो भी मीडिया आप किसी भी सर्वर से जो है प्ले कर रहे हो, तो यहाँ पर आपको जो है अब जो है स्पीकर आउटपुट जो है सिलेक्ट करने के लिए ऑप्शन मिल जाता है। उसके बाद आपको जो है अलग अलग जो है यहाँ पर एनिमेशंस देखने के मिल जाएंगे। हालांकि एनिमेशंस हमारे कुछ काम के नहीं है, लेकिन यहाँ पर स्पी जो आउटपुट डिवाइस जो है हमें सिलेक्ट करने के लिए मिल जाता है, यानी कि एक टॉगल बटन मिलेगा हमें, टैब मिलेगा नोटिफिकेशन में ही, जहाँ से हम आउटपुट सिलेक्ट कर सकते हैं। मतलब हमें फ़ोन के स्पीकर में सुनना है या फिर ईयरपीस में सुनना है या फिर हमें जो है ब्लूटूथ स्पीकर में सुनना है, तो इसके लिए एक अलग से टॉगल बटन जो है हमें दे दिया जाएगा और उस टॉगल बटन से ही हम स्विच कर पाएंगे, है ना। तो ये एक बहुत ही अच्छी चीज़ है। अब अगली बात अगर करें तो आपको जो है काफ़ी सारे जो है यहाँ पर फीचर्स देखने के लिए मिलेंगे Android 13 में, जैसे कि नियर बाय वाईफाई, ये एक नया फीचर जो है बताया जा रहा है गूगल की तरफ से, नियर बाय वाईफाई, जो without location, without any location जो है की परमिशन के आप अपने नज़दीकी जो है फ़ोन को जो है डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हो, है ना। ये नियर बाय वाईफाई का फीचर Android 13 में दिया जाने वाला है। और ऐसा कहा जा रहा है कि ये जो नियर बाय वाईफाई वाला जो फीचर है, ये फीचर जो है बाद में Android 12 और Android 11 वालों को भी दिया जा सकता है। तो नियर बाय वाईफाई में बेसिकली होगा ये कि वाईफाई से जो है आपका डेटा जो है पूरा, मतलब मोबाइल डेटा नहीं, जो फाइल का आपका जो डेटा होता है, है ना, स्टोरेज का जो डेटा है वो डेटा जो है ट्रांसफ़र होगा, है ना। और इसमें जो है ना और भी काफ़ी सारी चीज़ें निकल के आने वाली है, जैसे आप वाईफाई से अपने अपना जो नेट है वो भी शेयर कर पाओगे। हालांकि ये फीचर्स 12 में भी जो है आने वाला था, या फिर कुछ लोगों के साथ जो है जो हमने आर्टिकल पढ़ा था Android 12 का, तो उसमें भी ये फीचर जो है बताया जा रहा था कि दिया जाएगा, लेकिन अब ये भी बताया जा रहा है कि Android 13 में भी ये फीचर होगा। और इसके बाद जब अगले अगर अगले फीचर की बात करें तो यहाँ पर नियर बाय वाईफाई के बाद जो है एक सिक्योरिटी का बहुत ही ज़्यादा जो है गूगल ने इस बार ध्यान दिया है। अब अगर आपको कोई फ़ोटो या फिर कोई इमेज अगर शेयर करनी है या फिर कोई फ़ोटो अपलोड करनी है तो आपको पूरे के पूरे जो है फाइल मैनेजर की उस पर्टिकुलर ऐप को या वो उस पर्टिकुलर चीज़ को जो है परमिशन देनी होती है। लेकिन अब यहाँ पर Android 13 में ऐसा नहीं होगा। अगर आपको एक फ़ोटो भेजनी है तो आपको उस पर्टिकुलर एक फ़ोटो की ही परमिशन देनी होगी किसी भी एप्लीकेशन को। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप क्रोम में जो है जा रहे हो, क्रोम में अगर आपको वहाँ पर कोई फ़ोटो अपलोड करनी है तो क्रोम आपकी उस पर्टिकुलर फ़ोटो की ही परमिशन लेगा, पूरे के पूरे फाइल मैनेजर या पूरे के पूरे फ़ोटो का फोल्डर की जो है परमिशन नहीं लेगा। उस पर्टिकुलर फ़ोटो की ही क्रोम आपकी परमिशन लेगा और उस फ़ोटो को ही वहाँ पर अपलोड करेगा, बाकी किसी भी चीज़ की जो है परमिशन वहाँ नहीं होगी, है ना। तो ये एक बहुत ही जो है अच्छे से जो है मतलब गूगल ने इस चीज़ पर ध्यान दिया है सिक्योरिटी पर। अब अगर अगली चीज़ पर बात करें तो यहाँ पर आपको अपने ही फ़ोन में ये भी दिखाई देगा कि आप का जो है फ़ोन है, मतलब माइक कौन सी एप्लीकेशन ने जो है माइक्रोफोन की परमिशन ली है, ये सारी चीज़ें आपको नोटिफिकेशन पैनल में ही दिखाई देगी, है ना। पहले तो ये फ़ोन में दिखाई देता था सेटिंग में, लेकिन अब यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन पैनल में ही दिखाई देगा कि कौन सा एप्लीकेशन माइक्रोफोन की परमिशन ले रहा है, कौन सा एप्लीकेशन कैमरा की परमिशन ले रहा है, कौन सा एप्लीकेशन मतलब कौन सा एप्लीकेशन किस किस चीज़ की परमिशन ले रहा है। तो वो आप सीधे जो है नोटिफिकेशन पैनल से ही देख पाओगे, नोटिफिकेशन पैनल से ही एक्सेस कर पाओगे कि किस एप्लीकेशन को आपको किस चीज़ की परमिशन देनी है। तो मतलब अब धीरे धीरे जो है एंड्रॉयड कुल मिला के थोड़े थोड़े से जो फीचर फीचर्स है आईओएस की तरह प्रोवाइड करवा रहा है हमें, है ना। और सिक्योरिटी की तरफ कुछ मतलब ज़्यादा ही ध्यान दे रहा है। और ये जो फीचर्स है ऑल ओवर स्टॉक एंड्रॉयड में तो मिलेंगे ही मिलेंगे, लेकिन कस्टम एंड्रॉयड में जो कस्टम एंड्रॉयड यूज़र्स है, जैसे रेडमी है, सैमसंग है, फिर और भी अदर जो डिवाइसेस है जो कस्टमाइज़ करते हैं डिवाइसेस को, वो लोग इन सभी फीचर्स के साथ एडिशनल फीचर्स भी ऐड कर सकते हैं ना। यानी आपको और भी एडिशनल चीज़ें देखने के लिए मिल सकती है, या फिर इन फीचर्स को मॉडिफाई करके कुछ एक्स्ट्रा या फिर कुछ एडवांस देखने के लिए मिले, या फिर ऐसा भी हो कि कस्टमाइजेशन करते समय ये फीचर हिडन भी हो जाए, है ना। तो ये सारे जो फीचर्स हैं Android 13 में आपको देखने के लिए मिलेंगे। और भी बहुत सारी चीज़ें नई नई आएगी, आते आने वाले समय में आपको सारी चीज़ें जो हमारे इस चैनल पे देखने के लिए मिल जाएगी। और जो है हम अप टू डेट रहते हैं और सबसे पहले जो है जानकारी आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। तो आप इसी तरह से जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि नई नई जानकारी आप तक पहुंचती रहे।
और नई नई डिटेल आप तक पहुंचती रहे। तो आप लोगों को Android 13 का ये ओवरव्यू कैसा लगा और आप लोग क्या और नया चाहते हो या फिर आप लोगों तक और क्या नई जानकारी पहुंची जो Android 13 में आने वाली है वो आप बताएं। आप लोगों को Android 12 मिल चुका है या नहीं मिल चुका है, आप लोग Android 12 का इंतज़ार कर रहे हो नहीं कर रहे हो, जो भी आपके माइंड में आ रहा हो फटाफट जाके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। वीडियो को ज़रूर सभी के साथ शेयर कर देना और लाइक किए बिना वीडियो से जाना नहीं है, लाइक करके जाना। Telegram WhatsApp group about page में है, आप लोग वहाँ पे जाके जुड़ सकते हो। फीमेल्स के लिए भी अलग से ग्रुप बनाए गए हैं तो वो भी वहाँ पर about page में जाके जुड़ सकते हैं। मैं मिलूंगा किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।